नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि मैगनागोफDX सिरप का उपयोकिन कंडिशन्स में किया जाता है, मैगनाकोफ डीएक्स सिरप को कैसे लेना चाहिए और मैगनाकोफ डीएक्स सिरप की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि मैगनाकोफ डीएक्स सिरप को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए मैगनाकोफ Dx सिरप का उपयोग सूखी खांसी को ठीक करने के लिए और गले में खराश को ठीक करने के लिए किया जाता है इसके अलावा मैगनाकोफ Dx सिरप सामान्य जुखाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से भी राहत दिलाती है एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आखों से पानी आना, आक, नाक या गले में खुजरी होना, छींक आना और नाक बंध होना आदी लक्षणों से राहत पाने के लिए भी मैगनाकोफ Dx सिरप का उपयोग किया जाता है साइल इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में मैगनाकोफ Dx सिरप की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में मैगनाकोफ Dx सिरप की वज़े से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे मुव में सुखापन, सिर्दर्ध होना, भूप कम लगना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, नीन अधिक आना, कब्स होना, उल्टी आना और उल्टी आने का मन होना आधी साइड इफेक्स मैगना कोफ दी एक्स सिरप की वज़र से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की मैगना कोफ दी एक्स सिरप को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, मैगना कोफ दी एक्स सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आमतोर पर 2 साल से लेकर 6 साल के बच्चों को Dr. 2.5 मिलीलीटर मैगनाकोफ Dx सिरप को दिन में 2 बार देने की सला दे सकते हैं वह 6 साल से लेकर 12 साल के बच्चों को Dr. 5 मिलीलीटर मैगनाकोफ Dx सिरप को दिन में 2 बार लेने की सला देते हैं और 12 साल से लेकर 17 साल के बच्चों को डॉक्टर 5 मिलिलीटर मैगनाकोफ डी एक सिरप को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं मैगनाकोफ डी एक्स सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको मैगनाकोफ डी एक्स सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि मैगनाकोफ डी एक्स सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए मैगनाकोफ डी एक्स सिरप के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए और मैगनाकोफ डी एक्स सिरप को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवशक्ता होती है क्योंकि Magnakov DX Śirup को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींड आ सकती है Magnakov DX Śirup का उप्योग केवल सूखी खासी होने पर किया जाता है इसलिए बल्गम वाली खांसी होने पर Magna Cove DX सिरप को नहीं लेना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को Magna Cove DX सिरप या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को Magna Cove DX सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए. और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में चाहिए. प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए Magna Cove DX सिरप का सेवन करना सुरख्षित है. वैसे Magna Cove DX सिरप मा के दूड्ड में थोड़ी सी आत्रा में निकलती है. लेकिन इसकी वज़़ज से दूड पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं कि गए हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मैगना कोफ डी एक सिरप से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकत हैं